हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं MP police exam 2021 की तैयारी के लिए MP police constable exam 2017 में 14 सितंबर की सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चन, जो कि आने वाली MP police exam की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, कोहिमा किस राज्य की राजधानी है? पूछा गया आपसे कोहिमा किस राज्य की राजधानी है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, नागालैंड राज्य की। कोहिमा नागालैंड राज्य की राजधानी है। नागालैंड के सीएम है नेफ्यू रियो और नागालैंड के गवर्नर हैं आर एन रवि। और आपको कोई नागालैंड से एक क्वेश्चन और याद रखना है, नागालैंड की राजकीय भाषा है अंग्रेजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा, कौन पहली भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी मेलबोर्न क्रिकेट क्लब की मानद आजीवन सदस्यता के रूप में शामिल की जाने वाली है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, अंजुम चोपड़ा। अंजुम चोपड़ा को मेलबोर्न क्रिकेट क्लब की मानद आजीवन सदस्यता के रूप में शामिल किया गया है। अंजुम चोपड़ा भारत की भारतीय महिला क्रिकेट टीम की सदस्य और भारतीय महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान रह चुकी हैं और वर्तमान में भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान है मिताली राज। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित विटामिन में से रुधिर स्कंदन में किसकी भूमिका है? चार ऑप्शन दिए आपको बताना है इनमें से कौन सा विटामिन रुधिर स्कंदन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, विटामिन के। रुधिर स्कंदन, इसका अर्थ है रक्त का थक्का बनाने में विटामिन के सहायता करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, किस सिख गुरु ने जफरनामा की रचना की? आपसे पूछा गया है किस सिख गुरु ने जफरनामा की रचना की, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, गुरु गोविंद सिंह ने। गुरु गोविंद सिंह ने जफरनामा की रचना की थी। गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें व अंतिम गुरु माने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा राजमार्ग स्वर्णिम चतुर्भुज का भाग नहीं है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कौन सा राजमार्ग स्वर्णिम चतुर्भुज का भाग नहीं है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, एन एच फोर्टी फाइव स्वर्णिम चतुर्भुज का भाग नहीं है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्नांकित में से कौन सा जिला मालवा क्षेत्र में नहीं आता है? चार ऑप्शन दिए गए आपको, आपको बताना है इनमें से कौन सा जिला मालवा क्षेत्र में नहीं आता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, मंडला जिला। मंडला जिला मालवा क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा हाउस ऑफ एल्डर्स भी कहलाता है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कौन सा हाउस ऑफ एल्डर्स भी कहलाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, राज्यसभा। राज्यसभा को हाउस ऑफ एल्डर्स भी कहा जाता है। राज्यसभा उच्च सदन के नाम से भी जाना जाता है और यह एक स्थायी सदन होता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, इलाहाबाद में त्रिवेणी संगम किन तीन नदियों का संगम स्थल माना जाता है? पूछा गया आपसे इलाहाबाद में त्रिवेणी संगम किन तीन नदियों का संगम स्थल माना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, गंगा, यमुना और सरस्वती नदी का। इलाहाबाद में त्रिवेणी संगम गंगा, यमुना और सरस्वती नदियों का संगम स्थल माना जाता है। यहाँ पर प्रत्येक बारह वर्षों के उपरांत कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय राज्य में प्रत्येक वर्ष दिसंबर में हॉर्नबिल त्यौहार मनाया जाता है। आपसे पूछा गया है किस भारतीय राज्य में प्रत्येक वर्ष दिसंबर में हॉर्नबिल महोत्सव मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर चार, नागालैंड। भारतीय राज्य नागालैंड में प्रत्येक वर्ष दिसंबर में हॉर्नबिल उत्सव मनाया जाता है। नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। नागालैंड के सीएम है नेफ्यू रियो और नागालैंड के गवर्नर हैं आर एन रवि और इसकी राजकीय भाषा है अंग्रेजी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भीमबेटका गुफाओं को आश्रय एक स्थल है। आपसे पूछा गया है जो भीमबेटका की गुफाएं हैं और आश्रय वह इनमें से किसमें शामिल एक स्थल है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। भीमबेटका की गुफाएं यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है और यूनेस्को में भीमबेटका को 2003 में शामिल किया गया था और भीमबेटका रायसेन जिले में स्थित है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, पोर्ट ब्लेयर में। महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार की राजधानी है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, मध्य प्रदेश में किसकी मृत्यु के बाद मराठाओं ने अधिकार प्राप्त कर लिया? आपसे पूछा गया है मध्य प्रदेश में इनमें से किसकी मृत्यु के बाद मराठाओं ने अधिकार प्राप्त कर लिया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, औरंगजेब की मृत्यु के बाद। मध्य प्रदेश में औरंगजेब की मृत्यु के बाद मराठाओं ने अधिकार प्राप्त कर लिया। औरंगजेब का मकबरा औरंगाबाद में स्थित है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, होशंगाबाद में। सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य होशंगाबाद में स्थित है और होशंगाबाद का आगर गांव टंगस्टन के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। टंगस्टन का उपयोग विद्युत बल्ब के फिलामेंट बनाने में किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, किसी राज्य के राज्यपाल को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से किसी राज्य के राज्यपाल को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, राष्ट्रपति के द्वारा। किसी राज्य के राज्यपाल को भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है और इनकी यह नियुक्ति अनुच्छेद 155 के अनुसार राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन दिए हैं आपको और आपसे पूछा गया है प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, चौदह दिसंबर को। प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस चौदह दिसंबर को मनाया जाता है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, किस राज्य से अलग करके मेघालय राज्य बनाया गया? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से किस राज्य से अलग करके मेघालय को एक अलग राज्य बनाया गया। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, असम राज्य से। असम राज्य से अलग करके मेघालय राज्य को बनाया गया था। असम की राजधानी है दिसपुर, असम के सीएम है सर्बानंद सोनोवाल और असम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। और मेघालय राज्य की राजधानी है शिलांग, मेघालय के सीएम है कॉनराड संगमा और मेघालय के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में किस जिले में साक्षरता की दर सबसे अधिक? आपसे पूछा गया है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में साक्षरता की दर सबसे ज़्यादा है या सबसे अधिक है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, जबलपुर में। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जिला जबलपुर है और जबलपुर को मध्य प्रदेश की न्यायिक राजधानी भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, भारत के संविधान में किस संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों में शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, संविधान का छियासवां संशोधन अधिनियम 2002। भारत के संविधान में संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया था मौलिक अधिकारों में, तो इसे आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, अभिव्यक्ति का नृत्य नाटक रूप यक्षगान परंपरागत रूप से किस राज्य से जुड़ा है? आपसे पूछा गया है अभिव्यक्ति का नृत्य नाटक रूप यक्षगान परंपरागत रूप से किस राज्य से जुड़ा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, कर्नाटक राज्य से। यक्षगान नृत्य नाटक का संबंध कर्नाटक राज्य से है। कर्नाटक राज्य की राजधानी है बेंगलोर। कर्नाटक के सीएम है बी एस येदियुरप्पा और कर्नाटक के गवर्नर हैं वजुभाई वाला। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, यह रहा हमारा अगला प्रश्न, भारत विश्व में सबसे अधिक आबादी वाला कौन सा राष्ट्र है? आपसे पूछा गया है भारत का विश्व में आबादी की दृष्टि से कौन सा स्थान है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, दूसरा स्थान है। भारत का विश्व में आबादी की दृष्टि से दूसरा स्थान है और प्रथम स्थान पर चीन है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को MP police exam 2016, 2017, MP police sub inspector exam 2016, 2017, SSC GD constable exam 2016, 2017 एवं अन्य सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स पेपरों के जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चंस के वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। और आप इन सभी वीडियोस की पीडीएफ फाइल मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, एक फार्मूला दिया गया आपको और आपको बताना है कि इसके थ्रू जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर कौन सा यौगिक बनेगा। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, फेरस क्लोराइड। देखिए यदि एफ ई तथा टू एच सी एल की क्रिया कराई जाती है तो इसके through F E C L two plus hydrogen gas का निर्माण होता है। तो एफ ई सी एल टू को फेरस क्लोराइड कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से क्या प्राकृतिक चुंबक है? चार ऑप्शन है आपको बताना इनमें से क्या प्राकृतिक चुंबक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, चुंबक पत्थर। चुंबक पत्थर प्राकृतिक चुंबक है। चुंबक की खोज विलियम गिलबर्ट ने की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, यह रहा हम, हमारा अगला प्रश्न, दृष्टिपटल अर्थात रेटिना में प्रतिबिंब की एक छाप बनी रहती है। चार ऑप्शन है आपको बताना है कितने समय के लिए दृष्टिपटल अर्थात रेटिना में प्रतिबिंब की एक छाप बनी रहती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, एक बटे सोलह भाग तक के लिए। इसका अर्थ है एक बटे सोलह सेकेंड के लिए। दृष्टिपटल अर्थात रेटिना पर प्रतिबिंब की छाप एक बटे सोलह सेकेंड के लिए बनी रहती है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला जो प्रश्न है हमारा वह यह प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सोलह, निम्न में से कौन सा घटक फ्लोएम से संबंधित नहीं है? चार ऑप्शन है और आपको पूछा गया इनमें से कौन सा घटक फ्लोएम से संबंधित नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, ट्रेकिड। ट्रेकिड घटक फ्लोएम से संबंधित नहीं है। फ्लोएम पौधों के विभिन्न भागों में खाद्य पदार्थ पहुंचाता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किस रोग में एंटीबायोटिक का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं होती? चार ऑप्शन दिए गए आपको और पूछा गया है इनमें से किस रोग में एंटीबायोटिक का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मलेरिया। मलेरिया रोग में एंटीबायोटिक का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं होती है। मलेरिया का उपचार कुनैन परिवार की क्लोरोक्विन मलेरिया की सबसे प्रभावी दवा मानी जाती है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से किस पशु को एबिज वर्ग के अंतर्गत समूहित नहीं किया गया है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से किस पशु को एबिज वर्ग के अंतर्गत समूहित नहीं किया गया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, चमगादड़। चमगादड़ को पशु की एबिज वर्ग में समेहित नहीं किया गया है और चमगादड़ स्तनधारी पक्षी का उदाहरण है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कोशिका की स्थिति का चयन करें। चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कोशिका की स्थिति क्या होती है। तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर दो, रचक खंड, बिल्डिंग ब्लॉक। प्रत्येक जीव की जो निर्माण हुआ है वह कोशिकाओं से ही हुआ है और कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, ग्राम में पक्षियों कंट्री बर्ड का पालन पोषण एवं प्रजनन क्या कहलाता है? पूछा गया आपसे, ग्राम में पक्षियों कंट्री बर्ड का पालन पोषण एवं प्रजनन क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मुर्गी पालन। ग्राम्य पक्षियों का पालन पोषण एवं प्रजनन मुर्गी पालन कहलाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से कौन वायुमंडलीय ओजोन परत को नुकसान पहुंचाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया इनमें से किसके द्वारा वायुमंडलीय ओजोन गैस या ओजोन परत को नुकसान पहुंचता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा वायुमंडलीय ओजोन परत को नुकसान पहुंचता है। ओजोन परत सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से हमारी रक्षा करती है और इसका जो आणविक सूत्र होता है वह ओ थ्री होता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, छाती गुहा के आसपास की कंकाल संरचना को क्या कहा जाता है? आपसे पूछा गया है छाती गुहा के आसपास की कंकाल संरचना को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, पसली पिंजर। छाती गुहा के आसपास की कंकाल संरचना को पसली पिंजर कहा जाता है और छाती के आसपास जो पसलियाँ होती हैं उन पसलियों की संख्या है चौबीस। आपको याद रखना है मानव शरीर में पसलियों की संख्या कितनी होती है? चौबीस होती है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा एक सामान्य मानव कान कितनी सीमा तक की ध्वनियां सहन कर सकता है? पूछा गया आपसे एक सामान्य मानव कान कितनी सीमा तक की ध्वनियां सहन कर सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, अस्सी डेसिबल। एक सामान्य मानव कान की जो क्षमता होती है ध्वनि सहन करने की वह अस्सी डेसिबल तक होती है। और मानव की श्रव्य सीमा यदि हर्ट्ज में पूछी जाती है तो वह बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक होती है। इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, उस खाद्य सामग्री को पहचानिए जो किण्वन के परिणाम स्वरूप नहीं बनती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, चावल पकाना। चावल पकाने में किण्वन विधि का उपयोग नहीं किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, पौधा जिसमें गुणसूत्रों के बहुसमुच्चय होते हैं उसे क्या कहा जाता है? आपसे पूछा गया ऐसा पौधा जिसमें गुणसूत्रों के बहुसमुच्चय होते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, बहुगुणित कहा जाता है। ऐसा पौधा जिसमें गुणसूत्रों के बहुसमुच्चय होते हैं उसे बहुगुणित कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, हमें जैव विविधता को संरक्षित करने की जरूरत है क्योंकि यह, चार ऑप्शन है और आपको आपका राइट आंसर चुनना है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, वन को रिजर्व बनाए रखता है। हमें जैव विविधता को संरक्षित करने की जरूरत है क्योंकि यह वन को रिजर्व बनाए रखता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।